आइए जानते हैं कितना महँगा है राधिका मर्चेंट का शादी का प्री वेडिंग ड्रेस और ये इतना अनोखा क्यों है। राधिका मर्चेंट ने अपने प्री वेडिंग फ़ंक्शंस के तीसरे दिन पर लोकप्रिय डिज़ाइनर सब्यसाची का डिज़ाइन किया हुआ सिल्वर शेड रोज कलर का लहंगा पहना हुआ था। मुकेश अंबानी की छोटी बहू ने इस ब्यूटीफुल लहंगे को सब्यसाची हेरिटेज कलेक्शन से चुना था। पूरा लहंगा न सिर्फ़ सोने और डायमंड से, बल्कि रूबी और नील मोतियों जैसे कई अनमोल रत्नों से भरा हुआ था, जो राधिका मर्चेंट के प्री वेडिंग लुक में चार चाँद लगा रहे थे। राधिका मर्चेंट का ये लहंगा मरबली सिल्क से तैयार किया गया था। इस शानदार लहंगे के साथ राधिका मर्चेंट ने स्वीट हार्ट नेकलाइन का मैचिंग सेट पहना था। इम्बेलिश चोली और शाइन दुपट्टे के साथ इन्होंने पेयर किया था। राधिका मर्चेंट को हेरिटेज ब्राइडल लुक देने के लिए उनके दुपट्टे पर कस्टम ट्रेड हैंडमेड गोल्डन किरण के डिटेलिंग की गई थी। हीरे और मोतियों से जुड़े इस लहंगे के इस दुपट्टे में हिंदू धर्म का पवित्र वर्ड ओम भी लिखा हुआ था। इस दुपट्टे के नीचे नहीं, बल्कि ऊपर दो बड़े अनकट डायमंड्स भी लगाए गए थे। सब्यसाची मुखर्जी और उनकी टीम को इस खूबसूरत लहंगे को डिज़ाइन करने के लिए और बनाने के लिए करीब 3100 घंटे लगे थे। और अब राधिका मर्चेंट के इस खूबसूरत लहंगे की कीमत की बात की जाए तो वो तकरीबन डेढ़ करोड़ रुपए है। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। अंबानी परिवार ने अपनी छोटी बहू राधिका मर्चेंट के लहंगे के लिए मोटी रकम खर्च करने के लिए कोई भी समझौता नहीं किया। इसके साथ साथ राधिका मर्चेंट ने अपनी ज्वेलरी का चुनाव मनीष मल्होत्रा के ज्वेलरी कलेक्शन से किया था। उन्होंने बताया है कि राधिका मर्चेंट ने अपनी प्री वेडिंग ज्वेलरी के लिए ब्लू, पिंक और रेड डायमंड्स के अलावा काफ़ी महँगे रत्नों का चुनाव किया है। राधिका मर्चेंट ने अनकट डायमंड से तैयार किया गया हेवी हैंडमेड चोकर नेकलेस को चुना था और माथे पर हेवी राजस्थानी वाली पट्टी पहनी हुई थी और ये ज्वेलरी राधिका मर्चेंट को काफ़ी परफेक्ट लुक दे रही थी। प्री वेडिंग फ़ंक्शन के दूसरे दिन राधिका मर्चेंट रेनबो ड्रेस में नज़र आई थीं। Red holly fringed halter neck वाली इस रेनबो ड्रेस की तस्वीर सोशल मीडिया पर भी खूब वायरल हुई थी। आपको बता दें कि इस ड्रेस को डिज़ाइनर आशीष गुप्ता ने डिज़ाइन किया था और इसकी कीमत करीब 50 लाख रुपए से भी ज़्यादा बताई जा रही है। प्री वेडिंग सेरेमनी के पहले दिन राधिका मर्चेंट ने लुइस विटन का एक बहुत ही खूबसूरत शीन गाउन पहना था और इस मॉडर्न लुक को राधिका मर्चेंट ने मिनिमम ज्वेलरी के साथ पहना था। हीरे से जुड़े हुए इस गाउन को उन्होंने ब्लू डायमंड चोकर नेकलेस पहना था। डायमंड्स के इयरिंग्स ब्रेसलेट के साथ पहना था और इस ड्रेस को राधिका मर्चेंट ने कस्टम खुद अपने हाथों से रेडी और फाइनलाइज किया था और इस गाउन के क्रिस्टल वर्क ने तो सभी आने वाले मेहमानों को हैरान कर दिया था। साथ ही उनके डायमंड इयरिंग्स और हार्नेस बेंगल्स ने भी इस लुक को चार चाँद लगा दिए। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि अनंत अंबानी ने भी अपने प्री वेडिंग फ़ंक्शंस में सब्यसाची के डिज़ाइन किए हुए कपड़े पहने थे, जो काफ़ी खूबसूरत भी लग रहे थे और उनकी कीमत लाखों में नहीं बल्कि करोड़ों में थी। तो दोस्तों आपको राधिका मर्चेंट और अनंत अंबानी के ड्रेसेस कैसे लगे, कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें और साथ ही साथ शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ।